Hello everyone, welcome to my channel Shamsheri beauty hub. मैं हूं दरक्षा। आज मैं लेकर आई हूं एक शीट मास्क का review and full demo share करूंगी। तो आप देख सकते हैं ये है मेन प्रोडक्ट, यह है हिमालय का dark spot clear turmeric face sheet mask है ये। तो ये शीट मास्क को मैं फ़र्स्ट टाइम यूज करने जा रही हूँ। ऐसे मैं इस ब्रांड का ज़्यादा प्रोडक्ट यूज़ की नहीं हूँ, एक दो प्रोडक्ट ही यूज की हूँ। तो मेरे स्किन पे अभी छोटे छोटे से पिंपल्स भी हो रहे हैं, तो काफ़ी छोटा है इसलिए दिखेगा नहीं। तो देखिए मेरी स्किन अभी रुखी सुखी सी हो गई है, बहुत ही बेजान सा त्वचा हो चुका है। काफ़ी दिन से मैं ठंड में जो है ना फेस पैक ये सब अप्लाई नहीं की हूँ, तो मेरी स्किन बिल्कुल भी हाइड्रेट नहीं है। तो आज मैं इस शीट मास्क को अप्लाई करती हूँ, देखती हूँ क्या रिजल्ट मुझे मिलता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लूँगी, फटाफट से शेयर करती हूँ। आप देख सकते हैं मेन प्रोडक्ट ये है Himalaya dark spot clearing turmeric face sheet mask, niacinamide and glycolic acid, light and fast absorbing, boost skin radiance, cold press turmeric extract, clear skin. 30 gram इसमें प्रोडक्ट क्वांटिटी मिलता है। बैक साइड में आपको फुल डिटेल यहाँ पे मिल जाएगा। यूज़ करने का प्रोडक्शन यहाँ पे दिया हुआ है, इसका इंग्रेडिएंट मेंशन किया गया है। इसकी एमआरपी है सेवेंटी फाइव, पचहत्तर रुपये का एक सेट मास्क आपको मिलता है। ये मैन्युफैक्चर है दस दो हज़ार तेईस का है, नौ दो हज़ार छब्बीस में एक्सपायर करेगा। काफ़ी लॉन्ग टाइम है यूज करने के लिए। Free from mineral oil, paraben, phthalates, silicone free है। हार्मफुल इसमें केमिकल यूज नहीं किया गया है, तो ये तो अच्छी बात है। पूरा स्टेप बाय स्टेप इसमें मेंशन किया गया है किस टाइप से आपको यूज करना है, सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। नेट क्वांटिटी है थर्टी ग्राम, इसमें प्रोडक्ट दिया हुआ है। मैं इसको परचेज की हूँ नायका से। नायका पे मुझे टेन परसेंट डिस्काउंट मिला है, ज़्यादा डिस्काउंट नहीं मिला है। अब मैं आपको अप्लाई कर कर दिखाती हूँ। तो देखिए अप्लाई करना बहुत ही सिंपल है। फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। फेस वॉश करने के बाद आप टोनर अप्लाई कर लीजिए, फिर आप शीट मास्क अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी मेरी स्किन काफ़ी अच्छे से क्लीन है, मैं कुछ भी अभी फेस पे अप्लाई नहीं की हूँ। आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इसमें शीट मास्क है। तो मतलब टर्मरिक है तो बिल्कुल भी येलो नहीं दिखता है, बहुत ही हल्का सा येलो सीरम में रहता है। तो देखिए बिल्कुल वाइट ही शीट मास्क आपको दिखेगा। तो इस टाइप से पूरे फेस में अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। बट इसकी फ्रेगरेंस जो है ना आपको टर्मरिक का ही लगेगा। आप इसको जैसे ओपन करते हैं तो ऐसा लगता है टर्मरिक का जूस है, तो हल्का सा लगता है, बहुत ज़्यादा भी नहीं लगेगा।
हल्दी जैसा, तो थोड़ा सा लगता है। इस टाइप से आप पूरे फेस में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। मैं इसको अप्लाई कर ली हूँ, लेकिन मेरी स्किन ना काफ़ी ज़्यादा यहाँ नोज़ पे ड्राई हो रही थी, तो वहाँ पे हल्का सा इचिंग हुआ था। मैं जैसे अप्लाई की तो थोड़ा सा इचिंग लग रहा था, फिर थोड़ी देर में कुछ भी नहीं मुझे लगा। तो इसको पंद्रह मिनट के लिए अप्लाई कर कर रहने दूँगी और इस टाइप से आप लेकर कोई भी मसाजर लेकर फेस पे अच्छे से मसाज कर लीजिए। मसाज करेंगे ना तो सीरम जो है आपकी स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब होगा। तो इस टाइप से मैं मसाज कर ले रही हूँ। अब मैं इसे रहने देती हूँ पंद्रह मिनट के लिए, उसके बाद आपसे मिलती हूँ पंद्रह मिनट के बाद। आप देख सकते हो मुझे अप्लाई किए हुए पंद्रह मिनट हो चुका है। तो एक दो मिनट आप ज़्यादा अप्लाई कर कर रख सकते हैं, उससे ज़्यादा नहीं रखिएगा। अप्लाई कर कर बहुत ज़्यादा आपको स्किन पे ड्राई नहीं करना है। सीट मास्क को जितना मेंशन रहता है प्रोडक्ट पे उतना ही देर आपको अप्लाई कर कर रखना है। तो इसमें सीरम बहुत ज़्यादा है अभी, तो सीरम से भरा हुआ है प्रोडक्ट, तो इसको मैं साइड में रख दी हूँ, उसे मैं हैंड में अप्लाई करूँगी। इस पाउच में जितना सीरम था उसको निकाल कर मैं अच्छे से पूरे फेस में मसाज कर ले रही हूँ। तो इस टाइप से पूरे फेस में अच्छे से मसाज कर लूँगी।
आप देख सकते हैं मैं।
अच्छे से मसाज कर ले रही हूँ तो ये क्विकली अब्जॉर्ब हो जाता है। लाइट वेट सीरम है, बिल्कुल भी आपको स्टिकी फील नहीं होगा। तो मैं नाइट में अप्लाई की हूँ, तो इसके बाद मैं नाइट स्किन केयर करूँगी। आप चाहें तो इसे मॉर्निंग में भी अप्लाई कर सकते हैं, उसके बाद आप मॉर्निंग स्किन केयर कर सकते हैं। तो मैं सीट मास्क जब भी अप्लाई करती हूँ तो मैं नाइट में ही अप्लाई करती हूँ, ओवरनाइट सीरम को रहने देती हूँ काफ़ी अच्छे से ये। तो ये बहुत ही अच्छा काम करता है, अपने बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट किया है मेरी स्किन पे। ग्लो तो अभी उतना अच्छा नहीं दिख रहा है, बट मुझे बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट कर दिया, डीपली मॉइस्चराइज कर दिया, बिल्कुल भी ड्राइनेस फील नहीं हो रहा है। इसके रिज़ल्ट की बात करूँ तो रिज़ल्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा है इस प्रोडक्ट का। वीकली रूटीन में आप इसे यूज कर सकते हैं। मैं इसे वीक में ज़रूर अप्लाई करूँगी, काफ़ी अच्छा किया है। नेक्स्ट डे मेरी स्किन पे बहुत ही अच्छा ग्लो दिख रहा था, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा इसका रिज़ल्ट। कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ मेरी स्किन पे, किसी भी तरीके का कोई एलर्जी नहीं हुआ। तो मैं आप लोगों को हाईली रेकमेंड करूँगी, आप भी कोई अच्छा सीट मास्क ट्राई करना चाहते हैं तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा लगा मुझे यूज कर कर। फ्रेंड्स, यही है मेरा आज का ऑनेस्ट रिव्यू। आप लोगों को कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आप लोग ये सीट मास्क यूज किए हैं तो आप लोगों को क्या रिज़ल्ट मिला है कमेंट में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं पूरी कोशिश की हूँ मैं आपको अच्छे से बता पाऊँ, फिर भी मैं कुछ भूल गई हूँ तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो से आपको हेल्प हुई होगी। तो like share subscribe to my channel. Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.